हलो फ्रेंड्स वेलकम बाग तो और यूटूब चानल इजी माथ्स विद पी अंसर देखें फ्रेंड्स हमने डेफिनाइट इंडिग्रेशन इस चाप्टर में एक्जसाइज 4.1 के सभी क्वेशन के सोलुशन बहुती अच्छी तरह से सीखें वहाँ पर हमने समेशन फॉर्म में 3 या 4 मार्स के लिए पूछा जाएगा तो प्रापटी के प्रूफ अच्छी तरह से प्रिपेर कीजिए फिर उसके बाद हमने एक्जिसाइज 4.2 का क्वेशन फर्स और क्वेशन सेकंड इन दोनों क्वेशन के सभी सब क्वेशन के सोलुशन बहुत ही अच्छी तरह से स इसे इंटिग्रेशन के 3 मेतर्स हैं तो इन में से एक या दो मेतर्स यूज़ करके हमने उन प्रॉब्लम को सॉल किया है लेकिन आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने एक्जिसाइज 4.2 का जो क्वेशन नंबर 3 है इस क्वेशन नंबर 3 में आपको टोटल क्वेशन नंबर 1 से लेके क्वेशन नंबर 15 तक ऐसे क्वेशन नंबर 8 तक इस सभी क्वेशन के सॉलूशन बहुत ही अच्छी तरह से सीखेंगे देखेंगे इसके पहले वीडियो लेक्चर को अगर आपने नहीं देखा होगा तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस चाप्टर के प प्लेश्ट का लिंक भी मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा है आप उसे भी जरूर देखिए हमने mathematics part 1 कम प्लीट बहुत ही अच्छी तरह से कम्प्लीट किया है तो vulnerabilities part 1 के सभी वीडियो सभी चाप्टर के वीडियो टेलिग्राम ग्रूप है, इस टेलिग्राम ग्रूप को भी जॉइन कीज़े, इंस्टाग्राम और टेलिग्राम का लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, प्लीज उसे यूज करके आप जॉइन कीज़े, चलिए आज हम exercise 4.2 का question number 3 जो है, इसमें से sub question solve करेंगे, लेकिन देखिए, यहां के हर एक sub question में हमें properties use करनी है, जो properties हमने बहुत ही अच्छी तरह से इसके पहले सीखे है, ठीक है, अगर आपने उस properties के video lecture को नहीं देखा होगा, तो इसी वीडियो के description में मैंने link दे रखा है, properties prepare करना, properties हमें learn करना हमारे लिए बहुत necessary ह ओके, देखिए, first problem हमारे पास है, integration from 0 to pi by 2, log of tan of x dx, ओके, तो यहां पे हम property use करेंगे, देखिए हमारे पास property है, मैं यहां पे property लिखता हूँ, using integration from a to b, f of x dx, चलिए हम 0 to a का property लेते हैं, integration from 0 to a f of x dx, equals to integration from 0 to a f of a minus x dx, यह property हमारे पास है, integration from a to b का भी property है, लेकिन यहां पे 0 से start हो रहा है, lower limit 0 है, तो हमने property 0 to a का यहां पे consider किया है, देखिए, इस property में, क्या हुआ है, यहां पे जो x है, x की जगा यहां पे a minus x लिया है, मतलब x को a minus x में change किया है, उसी प्रकार से यहां पे भी हम change करेंगे, changing, okay, changing, क्या change करना है, यहां पे x साथ और a minus x लिया, क्यों ऐसा लिया है, because upper limit is a, लेकिन हमारे problem में upper limit pi by 2 है, हमारे question में, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, यहां के x को change करेंगे, pi by 2 minus x, इस प्रकार से, यह tends to का sign नहीं है, confuse नहीं होना है, तो limit में हमने इसे tends to use किया है, ठीक है, यह tends to नहीं है, हम क्या कर रहे है, x को change कर रहे है, किस के साथ, pi by 2 minus x के साथ, और यह हम क्यों कर सकते है, because we have a property, हमारे पास यह property है, ठीक है, now therefore, i equals to, integration from 0 to pi by 2, log of tan of x की जगा हमें लेना है, pi by 2 minus x, okay, with respect to x dx, ठीक है न, हमने क्या change किया है, जो x था, उसकी जगा हमने pi by 2 minus x लिया है, हमें tan of pi by 2 minus theta पता है, tan of pi by 2 minus theta is cot theta, therefore tan of pi by 2 minus x का value क्या रहेगा, a cot x, log of cot x dx, okay, now look here, यहाँ पे, चलिए हम इसे justify करते है, हमें पता है, tan of pi by 2 minus theta equals to, क्या रहता है, cot theta, ठीक है न, देखिए, इसे हम equation first कहेंगे, और इसे हम second कहते है, call this second, adding first and second, first और second का हम sum लेते है, adding first and second, दोनों का sum लेना है, मतलब दोनों के LHS का sum लेना है, दोनों के RHS का sum लेना, इसका मतलब, i plus i equals to integration from 0 to pi by 2 log of tan x dx plus integration from 0 to pi by 2 log of cot x dx दोनों भी equation के हमने LHS का sum लिया है और दोनों भी equation के RHS का sum लिया है now therefore i plus i is 2i integration from 0 to pi by 2 इसे हम बाहर लेते हैं integration from 0 to pi क्योंकि हमें property पता है अगर integration of f of x dx plus integration of g of x dx है तो उसे आप लिख सकते हो integration of f of x plus g of x dx तो उसी rule को use करके हम यहाँ पर लिख सकते हैं log of tan x plus log of cot x ठीक है कौन सा rule यहाँ पर हमने use किया है इसे लिखने की ज़रुरत ने because it is very fundamental ठीक है तो देखिए हमारे पास 2i equals to क्या रहेगा therefore 2i equals to integration from 0 to pi by 2 हमें log का तो law पता है log a plus log b रहेगा तो log of a plus b तो उस प्रकार से यह रहेगा log of tan x into cortex dx पता है ना आपको चाहे तो मैं यहाँ पर justify करता हूँ देखिए हमें पता है अगर log a plus log b रहेगा तो उसे हम लिख सकते है log of a b यही हमने यहाँ पर use किया है ओके हमें पता है tan x is the reciprocal of cortex tan x into cortex कितना है 1 चाहे तो आप इसे इस प्रकार से भी लिख सकते हो integration from 0 to pi by 2 log of यह tan x as it is cortex का value है 1 upon tan x they are reciprocal of each other तो tan x tan x के साथ cancel होगा therefore 2i equals to integration from 0 to pi by 2 log of 1 और यहाँ पर रहेगा dx यह tan x इस tan x के साथ cancel होगा therefore 2i तो यहाँ पर 1 लिया है हमने अब log of 1 का value हमें पता है integration from 0 to pi by 2 log of 1 is 0 अब यह 0 है तो इसका integration भी 0 ही रहेगा therefore 2i equals to 0 and therefore i equals to 0 upon 2 and therefore i का value हमारे पास क्या रहेगा 0 ठीक है तो integration from 0 to pi by 2 log of tan x dx इसका अंसर हमें क्या मिलेगा 0 ठीक है चलिए इसी प्रकार से next question solve करबाए question number 2 is integration from 0 to a 1 upon x plus under root a square minus x square dx ठीक है यह हमें 1 minus cos square theta इस प्रकार से दिखता है ठीक है ना या फिर 1 minus sin square theta ठीक है ना लुकियर suppose हम यहाँ पे x equals to cos theta substitute करते a cos theta x equals to हमने क्या substitute किया a cos theta अगर x equals to a cos theta है तो dx equals to मिलेगा हमें minus a sin theta d theta ठीक है या फिर आप x equals to a sin theta भी substitute कर सकते हो तो यह रहेगा minus a sin theta d theta किसका value dx का ना लुकियर अगर x equals to a cos theta है इसका मतलब cos theta equals to क्या रहेगा x upon a ठीक है चलिए अब हम यहाँ पे theta का value find करने के लिए इस इस प्रकार से consider करते है x equals to a cos theta this implies cos theta equals to x upon a चलेगा limits change करेंगे when धान दिजे when x equals to 0 रहेगा तो cos theta equals to 0 upon a मतलब 0 मिलेगा when when cos theta equals to 0 cos theta equals to 0 इसका मतलब theta equals to कितना रहेगा 0 ठीक है अगर cos theta equals to 0 है तो sorry theta equals to pi by 2 रहेगा okay theta equals to क्या रहेगा pi by 2 क्योंको cos of theta 0 है तो कौन से angle का cos 0 रहेगा pi by 2 इस angle का cos 0 है तो इसका मतलब theta का value pi by 2 रहेगा when x equals to a जब x का value a रहेगा तो cos theta equals to हमारे पास रहेगा a upon a क्योंकि cos theta x upon a x का value a है a upon a इसका मतलब 1 this implies theta equals to 0 ठीक है न हमें पता है cos of 0 का value कितना है 1 है therefore theta equals to 0 अब देखिए यह जो problem हमें दिया था यह problem अब किस प्रकार से दिखेगा हमें integration from 0 to a की जगा 0 to a की जगा pi by 2 to 0 मिलेगा from pi by 2 to 0 ओके what is dx now dx is minus a sin theta d theta and this whole term divided by x is a cos theta plus under root देखिए क्या मिलेगा under root में a square minus a square cos square theta ओके therefore i equals to minus integration from pi by 2 to 0 numerator में a sin theta d theta upon denominator में यहाँ पे a cos theta plus square root में ही अगर हम a square बाहर लेते हैं तो bracket में मिलेगा one minus cos square theta चाहे तो यह d theta हम यहाँ पे लिख सकते हैं अब देखिए इस minus sign को हम absorb कर सकते हैं हमारे पास property है definite integration की using look here using integration from 0 to a f of x dx 0 to a sorry a to b f of x dx यह property लेते हैं पहले हैं integration from a to b f of x dx equals to minus integration from b to a f of x dx ओके तो यहां पे हमने limits को interchange किया है अगर limits upper limit lower limit को interchange करते हैं तो sin change होगा अब यहां पे upper limit lower limit को interchange करेगे तो minus की जगा हमें plus मिलेगा therefore therefore यहां मिलेगा a equals to integration from 0 to pi by 2 okay numerator में है a sin theta a sin theta and this whole term divided by a cos theta a cos theta plus under root a square 1 minus cos square theta is sin square theta और साथ में है d theta under root a square sin square theta and therefore i equals to integration from 0 to pi by 2 a sin theta upon a cos theta plus a sin theta और साथ में है d theta okay now therefore i equals to integration from 0 to pi by 2 a sin theta upon यहां से अगर हम a बाहर लेते हैं तो bracket में cos theta plus sin theta रहेगा with respect to theta a a हम cancel कर सकते हैं therefore i equals to integration from 0 to pi by 2 numerator में sin theta upon cos theta plus sin theta d theta इसे कहेंगे हम first अब यहां पे हमें property यूज करनी है now using देखिए यहां पे अगर हम property यूज करते हैं कौन सी property integration from 0 to a f of x dx equals to integration from 0 to a f of a minus x dx यहां पे क्या change किया है x को a minus x में तो उसी प्रकार से changing हमें क्या change करना है now changing यहां का जो theta है theta को pi by 2 minus theta में change करना है समझ रहे ना आप जो theta है theta को pi by 2 minus theta में अगर change करेंगे तो i equals to क्या मिलेगा integration from 0 to pi by 2 sin of pi by 2 minus theta upon cos of pi by 2 minus theta plus sin of pi by 2 minus theta जहां जहां theta है उसे हमें pi by 2 minus theta से change करना है therefore i equals to integration from 0 to pi by 2 sin of pi by 2 minus theta is cos theta upon cos of pi by 2 minus theta is sin theta again sin of pi by 2 minus theta is cos theta और यहां पर d theta चलिए इसे कहते हम second now adding first and second okay adding first and second look here अगर दोनों को हम add करते हैं तो दोनों के lhs का sum हमें मिलेगा 2i अब इसे directly लेते हैं जैसे पहले question में हमने यह term को प्लस यह term को लिया था ठीक है हम यहाँ पे क्या कर सकते है integration from 0 to pi by 2 terms अगर इन दोनों को हम add करेंगे 0 to pi by 2 को बहार ले सकते है और दोनों places का denominator सेम है ठीक है ना चाहे तो चलिए एक step हम बढ़ा देंगे यहाँ पे sin theta upon sin theta upon हमारे पास क्या है cos theta plus sin theta d theta okay plus integration from 0 to pi by 2 अब second equation का RHS क्या है cos theta upon sin theta plus cos theta और साथ में है d theta समझ रहना आप now therefore 2i equals to अब धान दीजिए 2i equals to integration from 0 to pi by 2 अब दोनों भी places में denominator हमें सेम दीख रहा है यहाँ पे cos theta plus sin theta है वहाँ पे sin theta plus cos theta है तो हम यहाँ पे इसका sum ले सकते है numerator में रहेगा sin theta plus cos theta denominator में भी रहेगा sin theta plus cos theta या cos theta plus sin theta और फिर d theta देखे sin theta plus cos theta upon sin theta plus cos theta अगर cancel होगा तो हमें 1 मिलेगा यहाँ पे लिखता हूँ मैं therefore 2i equals to integration from 0 to pi by 2 1 with respect to theta ठीक है ना क्योंकि sin theta plus cos theta upon cos theta plus sin theta cancel होगा and therefore therefore 2i equals to 1 का integration with respect to theta theta from 0 to pi by 2 1 का integration with respect to theta क्या रहेगा theta because theta का derivative with respect to theta 1 रहता है तो 1 का integration with respect to theta theta मिलेगा and therefore अब लेना है में upper limit minus lower limit theta की जगा upper limit pi by 2 रखना है minus theta की जगा lower limit 0 रखना है therefore 2i equals to pi by 2 and therefore i equals to pi upon 2 into 2 and therefore i equals to pi by 4 ठीक है ये रहेगा हमारा final answer i का value हमें मिलेगा pi by 4 देखे श्रूरण अब आपको इसे अलग तरीके से solve करके देखना है जैसे मैंने यहाँ पे x equals to a cos theta substitute किया है आप इसे try किजे by putting x equals to a sin theta ठीक है ये आपके लिए homework रहेगा x equals to a cos theta मैंने यहाँ पे लिया है आप लीजे x equals to a sin theta और answer यहाँ का check किजे ठीक है चलिए आप इसी प्रकार से next question solve करते है question number 3 is integration from 0 to 1 log of 1 upon x minus 1 dx ओके चलिए इसे हम थोड़ा सा simplify कर लेते हैं integration from 0 to 1 log of अब इस x से अगर इसे multiply करेंगे तो ये मिलेगा 1 minus x upon x dx और इसे कहते हैं हम first ठीक है अब यहाँ पे हमें property use करनी है दहान दीजिए using integration from 0 to a f of x dx equals to integration from 0 to a f of a minus x dx ठीक है इस property को हमने यहाँ पे use करना है यहाँ का जो x है इस x को किस प्रकार से change किया गया है x को a minus x लिया गया है x यहाँ a मतलब upper limit अब हमारे question में upper limit 1 है तो यहाँ का x हम change करेंगे 1 minus x में यहाँ का x change किया है a minus x में because a is upper limit तो उसी प्रकार से यहाँ का जो x है हम change करेंगे 1 minus x में now therefore i equals to integration from 0 to 1 log of look here 1 minus x है x की जगा हमें 1 minus x लिखना है 1 minus x upon again x की जगा हमें लिखना है 1 minus x जहाँ जगा x है वहाँ पर हमें 1 minus x लिखना है okay now therefore i equals to integration from 0 to 1 log of देखें क्या मिलेगा 1 minus 1 plus x upon 1 minus x dx ठीक है ठीक है छिए बन इसे कहते हां हम से क्या रहे गा इंटीग्रेशन फ्रॉम second, दोनों का हम sum लेते हैं, adding first and second, अगर दोनों का हमने sum लिया, तो LHS का sum लेना है, LHS का sum 2i मिलेगा, यहां का i, वहां का i, i plus i, 2i, 2i equals to integration from 0 to 1 log of, equation first का right hand side, क्या है log of 1 minus x upon x dx, okay, plus integration from 0 to 1 log of x upon 1 minus x dx, चलेगा, अब दोनों भी places में integration के limits same है, उसे हम बाहर ले सकते हैं, as a common, integration from 0 to 1 log of, यह रहेगा, फिर 1 minus x upon x plus log of x upon 1 minus x, और यहां पर dx, ठीक है, now log a plus log b is log of a b, therefore 2i equals to integration from 0 to 1 log of 1 minus x upon x into x upon 1 minus x dx, चीक है, क्योंकि log of, देखिए, since log a plus log b, अजर ऐसा है, तो इसे हम लिखते है, log of a b, okay, now therefore 2i equals to, therefore 2i equals to integration from 0 to 1, log of, क्या रहेगा, देखिए, x, x के साथ cancel, 1 minus 1 minus x के साथ cancel, log of 1 dx, and therefore 2i equals to integration from 0 to 1, log of 1 का value है 0, dx, therefore 2i equals to integration from 0 to 1, 0, ठीक है, इसका आणसर ही 0 लेते है, चलिए, 0, okay, therefore i equals to 0 upon 2, and therefore i equals to 0, ठीक है, तो यहां पर हमें, इस problem का अंसर मिलेगा 0, okay, चलिए, अब इसी प्रकार से next question solve करते हैं, question number 4 is, integration from 0 to pi by 2, sin x minus cos x upon 1 plus sin x cos x dx, okay, चलिए, हम I equals to consider करते हैं, integration from 0 to pi by 2, sin x minus cos x upon 1 plus sin x into cos x dx, okay, इसे हम first कहेंगे, okay, और यहां पर हम property use करते हैं, look here, using properties integration from a to b f of x, sorry, 0 to a, यहां पर 0 है, तो 0 to a लेते हैं, integration from 0 to a f of x dx equals to integration from 0 to a f of a minus x dx, यहां x को a minus x में change किया है, तो उसी प्रकार से हम हमारा जो यहां का x है, changing x to x को a minus x में change किया है, because here upper limit is a, लेकिन हमारे problem में upper limit क्या है, pi by 2, तो x को हम change करेंगे, pi by 2 minus x में, therefore, i equals to, क्या रहेगा, देखिए, integration from 0 to pi by 2, sin x की जगा, जहां जहां x है, वहां हमें क्या substitute करना है, pi by 2 minus x, तो यहां पे pi by 2 minus x, minus cos of x की जगा, pi by 2 minus x, upon 1 plus sin of, again x की जगा, pi by 2 minus x, cos of pi by 2 minus x, dx, okay, and therefore, i equals to, integration from 0 to pi by 2, what is sin of pi by 2 minus x, it is cos x, minus cos of pi by 2 minus x, it is sin x, sin of pi by 2 minus theta, cos theta, cos of pi by 2 minus theta, sin theta, and this whole term divided by, 1 plus cos of x into sin of x, dx, ठीक है, हमें, बता है, pi by 2 minus theta की लिए, अगर cos रहेगा, तो हम sin लेते है, sin रहेगा, तो cos लेते है, tan है, तो उसका cot ले, tan of pi by 2 minus theta, cot theta, cot of pi by 2 minus theta, tan theta, sec of pi by 2 minus theta, cosec theta, and cosec of pi by 2 minus theta, sec theta, देखे, यसे याद रखने के लिए, मैं simple सी बात अबको बताता हूँ, हम, जिन दो angle का sum 90 degree मिलता है, अतलब pi by 2 मिलेगा, उन दो angle को कहते हैं, हम complement angles, जिन दो angle का sum 90 degree है, उन्हें कहेंगे, हम complement angles, जैसे 30 का complement 60, दोनों का sum 90 है, 45 का complement 45, दोनों का sum 90 है, 0 का complement 90, दोनों का sum 90 है, 60 का complement 30, दोनों का sum 90 है, उसी प्रकार से theta का complement pi by 2 minus theta, दोनों का sum 90 मिलेगा, theta और pi by 2 minus theta, द्यार complement, चीक है, और उसी प्रकार से हम याद रखेंगे, sine का complement cos, cos का complement sin, tan का complement cot, cot का complement tan, sec का complement cose, cose का complement sec, ऐसा क्यों कहेंगे, क्योंकि sin of pi by 2 minus theta is cos theta, cos of pi by 2 minus theta is sin theta, tan of pi by 2 minus theta is cot theta, cot of pi by 2 minus theta is tan theta, sec of pi by 2 minus theta is cosec theta and cosec of pi by 2 minus theta is sec theta, okay? Compliments है, sin, cos, compliments of each other, tan, cot, compliments of each other, sec, cosec, compliments of each other, okay? अब देखिए, इसे कहेंगे हम second और यहाँ पे हम first और second का sum लेते हैं, okay? के adding, दान दिजे, adding first and second, इन दोनों का हमें sum लेना हैं, okay? तो दोनों के LHS का sum, i plus i, 2i मिलेगा, दोनों के RHS का भी sum, integration from 0 to pi by 2, sin x minus cos x and this whole term divided by 1 plus sin x cos x dx plus integration from 0 to pi by 2, यहाँ पे है, cos x minus sin x and this whole term divided by 1 plus cos x into sin x dx, ठीक है, अब इन दोनों का sum लेना है, दोनों भी integrand में, integration के limits same हैं, तो इसे हम track कर सकते हैं, बाहर ले सकते हैं, therefore 2i equals 2, integration from 0 to pi by 2, दोनों तरफ के limits, जो है same upper limit, lower limit, इसको हमने बाहर लिया है, और हम integrand का sum लेते हैं, मतलब sin x minus cos x upon 1 plus sin x into cos x plus, यहाँ का integrand क्या है, cos x minus cos x minus sin x upon 1 plus cos x into sin x, और यहाँ है dx, ओके, अब देखिए, दोनों भी places का denominator same है, दोनों भी जगा denominator same है, तो हम numerator का sum ले सकते हैं, therefore 2i equals 2, integration from 0 to pi by 2, दोनों भी term में denominator हमें same दिख रहा है, ओके, now it will be 1 plus sin x into cos x, numerator में sin x minus cos x plus cos x minus sin x रहेगा, ओके, और यहाँ पे रहेगा dx, ठीक है, अब यहाँ का, देखिए, यहाँ का plus sin x minus sin x के साथ cancel होगा, और minus cos x plus cos x के साथ cancel होगा, इसका मतलब, therefore 2i equals to integration from 0 to pi by 2 of 0 dx, यह मिलेगा हमें, ओके, ठीक है ना, नहीं तो हम देखिए, एक step एड़ करते हैं, यहाँ पे क्या रहेगा, 0 upon 1 plus sin x into cos x dx, ठीक है, numerator हमें 0 मिला है, now 0 upon 1 plus sin x into cos x, it will be 0, integration from 0 to pi by 2, 0 dx, और 0 का integration 0 रहेगा, therefore i equals to 0 upon 2 मिलेगा, इसका मतलब i equals to 0, जैसे हमें question number 1 में answer 0 मिला था, उसी प्रकार से यहाँ पे भी answer हमें क्या मिला है, 0, ठीक है, चलिए इसी प्रकार से next question solve करते हैं, now question number 5 is, integration from 0 to 3, x square 3 minus x, x square 3 minus x bracket raise to 5 by 2 dx, ओके, तो यहाँ पे देखिए हम property use करेंगे, integration from 0 to a f of x dx equals to integration from 0 to a f of a minus x dx, ओके, यहाँ पे x को a minus x में change किया गया है, because here upper limit is a, लेकिन problem में upper limit 3 है, therefore हम क्या कहेंगे, changing, इस problem में हमें किस प्रकार से change करना है, x को 3 minus x में change करना है, ओके, now therefore, देखिए हमारा problem अब क्या रहेगा, therefore, i equals to integration from 0 to 3, now this x is 3 minus x, 3 minus x bracket square, और यहाँ पे 3 minus 3 minus x, x की जगा हमने 3 minus x लिया है, raised to 5 by 2 dx, now therefore, i equals to integration from 0 to 3, 3 minus x bracket square, ओके, और यहाँ पे क्या रहेगा, देखिए, 3 minus 3 plus x, raised to 5 by 2 dx, now therefore, i equals to integration from 0 to 3, 3 minus x bracket square, यह 3, 3, cancel होगा, तो x raised to 5 by 2 मिलेगा, ऐसा हमने क्यों किया, देखिए, इसका reason क्या है, हम 3 minus x raised to 5 by 2, इसे तो expand नहीं कर सकते थे, क्योंकि इसका power fraction में है, लेकिन 3 minus x bracket square को easily expand कर सकते हैं, और 3 minus x bracket square को expand किये बाद, यहां की जो term रहेगी, हर एक term को x raised to 5 by 2 से multiply कर सकते हैं, यह यहां पर possible नहीं था, धान दीजिए, 3 minus x raised to 5 by 2 को expand करना हमारे लिए possible नहीं था, लेकिन इसे expand करना हमारे लिए possible हैं, इसे expand किये बाद, x raised to 5 by 2 से हर एक term को multiply करेंगे, और easily उसे integrate कर पाएंगे, it is the benefit, it is the application of property of definite integration, देखिए, यह properties हमारे लिए बहुती necessary, बहुती important है, because यह property use नहीं करेंगे, तो यह problem सौली नहीं कर पाएंगे, हमने जो इसके पहले 3 methods सीके हैं, integration by subscription, integration by parts, integration by partial fractions, इन तिनों methods को limitations है, इसलिए हम यहाँ पर use कर रहें, properties of definite integration, ठीक है, now 3 minus x bracket square का expansion, अब हमारे पास क्या रहेगा, integration from 0 to 3, it will be 9 minus 6x plus x square, x raised to 5 by 2 dx, ठीक है, हमने इसे expand किया है, अब x raised to 5 by 2 से अगर multiply करेंगे, integration from 0 to 3, 9x raised to 5 by 2, minus 6x into x raised to 5 by 2, okay, x into x raised to 5 by 2 से अगर से, x into x raised to 5 by 2, plus x square into x raised to 5 by 2, dx, हमने यहाँ पर x raised to 5 by 2 से, हर एक टर्म को multiply किया है, now therefore, i equals to integration from 0 to 3, अब यह 9x raised to 5 by 2, 9x raised to 5 by 2 minus, देखिए, product में अगर बेस सेम हैं, तो उसके index का हम सम लेते हैं, तो यहाँ पर रहेगा, minus 6x raised to 1 plus 5 by 2, यहाँ पर x का power 1 है, यहाँ पर 5 by 2 है, plus x square into x raised to 5 by 2, यह रहेगा, x raised to 2 plus 5 by 2, दोनों के index का हमने यहाँ पर सम लिया है, ओके, now therefore, i equals to integration from 0 to 3, 9x raised to 5 by 2, minus 6x raised to 7 by 2, 2 से 1 को multiply करेंगे, 2 रहेगा, 2 plus 5, 7, 7 by 2, plus x raised to 9 by 2, और यहाँ पर है dx, 2 into 2, 4, 4 plus 5, 9, it will be 9 by 2, अब हम इसे easily integrate कर सकते हैं, i equals to, 9x raised to 5 by 2, plus 1, upon 5 by 2, plus 1 रहेगा, ठीक है ना, क्योंकि इसे integrate करते से में हम formula यूज करेंगे, integration of x raised to n का, इसका integration हम लेते, x raised to n plus 1, upon n plus 1, plus c, यह formula हम यहाँ पर यूज करेंगे, अब इसी प्रकार से, minus 6x raised to 7 by 2, plus 1, upon 7 by 2, plus 1, plus x raised to 9 by 2, plus 1, upon 9 by 2, plus 1, ओके, from 0 to 3, ठीक है, इस प्रकार से, हमने इसका integration लिया है, now, i equals 2, देखिए, 9x raised to, 5 by 2 plus 1, इस 2 से 1 को multiply करेंगे, तो 5 plus 2, 7 बनेगा, it will be, 7 by 2, upon, यहाँ पर भी 7 by 2 मिलेगा, minus 6x raised to, यहाँ 9 by 2, upon 9 by 2 मिलेगा, ओके, धहान दीजिए, 7 by 2 plus 1, 2 से 1 को multiply करेंगे, 2, 7 plus 2, 9, इसी प्रकार से, यहाँ पर क्या मिलेगा, देखिए, x raised to, 2 into 1, 2, 9 plus 2, 11, 11 by 2, upon, 11 by 2, from 0 to 3, okay, now, therefore, i equals 2, देखिए, यहाँ पर क्या रहेगा, 7 by 2, तो इसे हम, 2 by 7 ले सकते है, 2 by 7, into 9 x raised to, 7 by 2, minus, यह, 2 by 9, into, 6 x raised to, 9 by 2, plus, 2 by 11, 11 by 2, पर लिए बाद, 2 by 11, x raised to, 11 by 2, from 0 to 3, इस प्रकार से रहेगा, okay, now, therefore, i equals 2, धान दीजिए, 2 into 9, 18, 18, x raised to, 7 by 2, upon 7, okay, 6 और 9, इसे हम, 3 से अगर, divide करेंगे, 3 to the 6, 3 to the 9, 3 to the 6, 22 to 4, 4 upon 3 रहेगा, 3 to the 6, 3 to the 9, denominator में, 3 भी लेगा, 4 by 3, x raised to, 9 by 2, plus, 2 x raised to, 11 by 2, upon, 11, okay, from 0 to 3, ठीक है न, अब देखें, यहाँ पे, upper limit minus, lower limit लेना है, therefore, i equals to, upper limit 3 है, तो यह रहेगा, 18 into, 3 raised to, 7 by 2, upon 7, minus, 4 into, 3 raised to, 9 by 2, upon 3, plus, 2 into, 3 raised to, 11 by 2, upon 11, minus, अगर हमने, यहाँ पे, lower limit substitute किया, 0, तो, 0 raised to, 7 by 2, 0 रहेगा, मतलब, यह term 0 बनेगा, 0 raised to, 9 by 2, 0 रहेगा, मतलब, यह term 0 बनेगा, 0 raised to, 11 by 2, 0 रहेगा, मतलब, यह term 0 बनेगा, तो, इसका मतलब, second term हमें लेने की, अब जरूरत नहीं है, because, lower limit substitute किया बाद, हर एक term हम, यहाँ पे 0 मिल रहे है, ओके, now therefore, I equals to, अब देखिए, थोड़ा सा धान दीजे, 8 into, 3 raised to, 7 by 2, देखिए, हमें पता है, 5 by 2, plus 1, ठीक हैं, अब इस 7 by 2, 3 raised to 7 by 2, हर जगा से, अगर हम common लेते हैं, 3 raised to 7 by 2, यह 3 raised to 7 by 2, as it is, upon 7, minus 4 into, 3 raised to 9 by 2, जो है, कैसे मिल आता, 7 by 2 plus 1, तो हम इसे लिख सकते हैं, 3 raised to, 7 by 2 into 3, चलेगा, देखिए, 7 by 2 plus 1, हमें क्या मिला था, 7 by 2 plus 1 is 9 by 2, इसका मतलब, 3 raised to 7 by 2, into 3, 3 का power 1, दोनों का अगर सम लेते हैं, तो 9 by 2 मिलेगा, ओके, and this whole term divided by 3, प्लस यहाँ पे 2 into 3, 11 by 2 हमें किस प्रकार से मिला था, 11 by 2, यहाँ पे देखिए, 9 by 2 plus 1, ओके, लेकिन हम 7 by 2 common लेंगे, तो अगर यहाँ पे इसे हम 7 by 2 लेते हैं, हमें क्या लेना है, 11 by 2, तो 7 by 2 अगर लेते हैं, तो यहाँ पे लेना पड़ेगा, हमें 2, चलेगा, ठीक है न, 7 by 2 plus 2, it will be 11 by 2, तो इसे हम लिख सकते हैं, 2 into 3 into 7 by 2 into 3 square upon 11, ओके देखिए, समझ रहे हैं आपको, देखिए, 3 raise to 7 by 2 into 3 square, it will be 3 raise to 11 by 2, 3 raise to 7 by 2 into 3, 3 raise to 9 by 2, और यह 3 raise to 7 by 2, अगर यहाँ से हम 3 raise to 7 by 2 बाहर लेते हैं, तो ब्राकेट में हमारे पास क्या रहेगा, 18 by 7 minus, यह 3, इस 3 के साथ cancel होगा, तो यहाँ पर simply रहेगा 4 plus, अब यह 3 square into 2, it will be, 3 square is 9, 9 into 2, 18, तो यह रहेगा 18 upon 11, ओके, ठीक है ना, क्या मिला है हमें, 18 upon 11, यह 3 तो हमने इस 3 के साथ cancel किया है, now therefore I equals to, इसे हमें अब solve करना है, चाहे तो मैं equal to, यहाँ पर लिखता हूँ, देखिए, 3 raise to, 7 by 2, inside the bracket, यहाँ का Yelcium रहेगा 77, क्या रहेगा 77, अब इस 77 को 7 से अगर divide करते हैं, तो 11 मिलेगा हमें, तो 18 into 11, यह क्या बनेगा देखिए, 18 upon 18, हमारे पास 1 रहेगा, 18 upon 18 plus 1, 198, 198 मिलेगा, अब इस 77 को, अगर हम 4 से multiply करते हैं, क्योंकि यहाँ का denominator 1 है, 77 को अगर 1 से divide किया, तो 77, 77 into 4, 4 7s are 28, 8 हमारे पास 2 रहेगा, 4 7s are 28 plus 2, it will be 30, 308, यहाँ पर यह रहेगा, minus 308, plus, धान दीजिए, अब यहाँ पर कितना है, देखिए, यहाँ पर है, 18, अब इस 11 को, 77 को अगर हम 7 से divide करते हैं, ठीक है ना, तो देखिए हम क्या मिलेगा, तो 77 को अगर 11 से divide करते हैं, तो 7 मिलेगा, तो यहाँ पर हमें मिलेगा 100, तो क्या करना है, हमें 18 को 7 से multiply करना है, ठीक है, तो यह रहेगा हमारे पास 126, 126, ठीक है ना, इस प्रकार से हमें उसका sum मिलेगा, ओके, अब देखिए, यह 198, 198 प्लस 126, यह क्या मिलेगा देखिए, 8 प्लस 6, 14, 4 हमारे पास 1 रहेगा, यहाँ पे 3 बनेंगे, 9 प्लस 3, 12, फिर हमारे पास 1 रहेगा, 1 प्लस 1, 2, 2, 2 प्लस 1, 3 मिलेगा, 324, 324 से 308 को हमें माइनस करना है, बिकाज, देखिए, इन दोनों का sum में क्या मिला है, 324, ओके, तो यहाँ रहेगा, हमारे पास 16, इन दोनों का, जो difference है, इन दोनों का difference हमें 16 मिलेगा, तो इसका मतलब I equals to answer क्या रहेगा, यह 3 raise to 7 by 2 है, और इसका पूरा answer हमें 16 मिला है, तो यह 16 into 3 raise to 7 by 2 upon 11, ठीक है, यह रहेगा हमारा final answer, चलिए अब इसी प्रकार से हम next question solve करते हैं, ठीक है, थोड़ असा इसका solution लेंदी है, लेकिन बहुत easy, question number 6 और question number 7 में, हमें same property यूज़ करनी है, look here, इस प्रकार की property हमें पता है, यहाँ पे minus 3 to 3 दिया है, integration, हमें property पता है minus 8 to 8 की, question number 7 में भी minus pi by 2 to pi by 2 दिया है, तो यहाँ पे भी हम property उज़ करेंगे, integration from minus 8 to 8 की, जो last वाली property हमने properties of definite integration में देखी है, तो उसके लिए पहले हमें यहाँ पे देखना पड़ेगा, function even है या odd है, ठीक है, अगर function even है, तो twice integration from 0 to 8 उस प्रकार से लेते हम, और अगर function odd है, तो इसका answer हम directly 0 ले सकते हैं, तो पहले हमें function देखना पड़ेगा, यहाँ का even है या फिर odd है, now integration from minus 3 to 3 x cube upon 9 minus x square dx, ठीक है ना, यहाँ पे जो property हम use करने जा रहे हैं, वो property even function odd function से related है, ओके, even function मतलब f of minus x equals to, अगर f of x आता है, अगर suppose f of minus x equals to f of x रहेगा, तो उसे हम even function कहते हैं, और अगर f of minus x equals to minus f of x रहेगा, तो उसे हम odd function कहते हैं, ओके, अब देखिए यहाँ पे, look here, अब पहले हमें यहाँ देखना पड़ेगा, यहाँ का जो f of x है, even है या फिर odd है, now f of x equals to x cube upon 9 minus x square, तो यहाँ हम find करते हैं, f of minus x, यह किस प्रकार से लेंगे हम, जहाँ भी x है, इसमें जहाँ जहाँ x है, वहाँ पे हमें minus x substitute करना है, तो minus x bracket cube upon 9 minus minus x bracket square, x को minus x से replace करना है, अब यह minus x bracket cube, it will be minus x cube upon 9 minus minus of x square is x square, तो यह रहेगा, minus x cube upon 9 minus x square, इसका मतलब देखिए, यहाँ पे लिखता हूँ, f of minus x का value, ठीकें, f of minus x का value हमें क्या मिलेगा, minus, यह x cube upon 9 minus x square, अगर सपोज इसे हम first कहते हैं, धान दीजिए, therefore, f of minus x equals to minus, यह value किसका है, f of x का, f of minus x equals to, हमें minus f of x मिला है, using first, ओके, तो इसका मतलब, अगर f of minus x equals to, minus f of x आता है, तो यहाँ का function, क्या रहेगा, और, therefore, f of x equals to, x cube upon 9 minus x square, is odd function, यहाँ का function है, यह function किस प्रकार का है, odd function है, और property हमें पता है, देखिए, using, हम कौन सा property, use कर सकते है, integration from minus, a to, a f of x, dx equals to, यह property हमारे पास है, twice integration from, 0 to, a f of x, dx, if f is even, अगर, यहाँ का function, even है, और, equals to, 0 मिलता है, अगर, f is odd, अगर function odd रहेगा, तो इसका अंसर, integration from minus, a to, a f of x, dx का अंसर हमें, क्या मिलेगा, 0, तो देखिए, यहाँ पर हमारा function, odd है, इसलिए, integration from, minus, 3 to, 3 x cube, upon, 9 minus x square, dx, is complete integration का, value क्या मिलेगा, 0, क्योंकि property हमारे पास, therefore, हम क्या कह सकते है, i equals to 0, तो देखिए, यहाँ का अंसर हमारे पास, क्या रहेगा, 0, ठीक है, हमने यह last वाला property, यूज किया है, अब सेम, यही property यूज करके, हमें, question number 7, solve करना है, ठीक है, ठीक है, from minus pi by 2, to pi by 2, log of 2 plus sin x, upon 2 minus sin x dx, ओके, यहाँ का f of x क्या है, धान दीजे, now here, f of x is log of 2 plus sin x, upon 2 minus sin x, ठीक है, जिस तरह से हमने f of x से, f of minus x find किया था, उसी प्रकार से, यहाँ पे भी हम f of x से, f of minus x find करेंगे, और यह रहेगा, log of 2 plus sin of minus x, upon 2 minus sin of minus x, ठीक है न, जहाँ जहाँ x है, वहाँ पे हमने minus x, अब शोड किया है, now therefore, f of minus x, equals to log of, 2 plus sin of minus theta, minus sin theta, ओके, तो यह रहेगा, 2 minus sin x, upon 2 plus sin x, वाई, because sin of minus theta, is minus sin theta, since, यहाँ पे हम, लिख सकते है, sin of minus x का value, क्या है, minus sin x, ओके, तो देखिए, therefore, f of minus x, equals to, ठीक है, log of, हमें पता है, अगर, suppose, यहाँ पे, हम इसे, इस प्रकार से, भी लिख सकते हैं, log of, 2 minus sin x, minus log of, यह फिर, हमारे पास, property यह देखिए, if you remember, हमारे पास, अगर यह property, हम यूज करते हैं, log of, a upon b, equals to, minus log of, b upon a, यह property, हमारे पास, log की, log of, a by b, equals to, minus log of, b by a, तो, उस प्रकार से, अगर, यहाँ पे, यह property, उस करते हैं, तो, minus log of, मतलब, यहाँ का, numerator, denominator, interchange होगा, minus log of, क्या रहेगा, यहाँ पे, numerator में रहेगा, 2 plus sin x, और denominator में रहेगा, 2 minus sin x, यह बहुत important property है, log of, a by b, equals to, minus log of, b by, ठीक है, now, what is, log of, 2 plus sin x, upon 2 minus sin x, it is f of x, अगर, इसे हम first कहते हैं, therefore, हम क्या कह सकते है, f of minus x, equals to, minus f of x, by first, ठीक है, अगर, f of minus x, equals to, minus f of x, मिल रहा है, इसका मतलब क्या, therefore, f of x, equals to, log of, 2 plus sin x, upon, 2 minus sin x, is, odd function, यह किस प्रकार का function रहेगा, odd function रहेगा, तो, इसके लिए, हमें यही property उस करना है, now using, देखिए, हमारे पास property क्या है, अगर, integration from, minus a to a, f of x, dx है, तो, इसका अंसर हम, twice, integration from 0 to a, f of x, dx लेते है, अगर, यहां का, f even है, if f is even function, और, इसका अंसर हम, 0 लेते है, कब, जब यहां का function, odd होगा, f is odd function, चीक है, अगर, f even रहेगा, तो, इसका अंसर, twice, integration from 0 to a, f of x, dx लेना है, अगर, f odd रहेगा, तो, इसका अंसर हमें, 0 लेना है, इस problem में, जो function हमें, दिया है, जो, integrand हमें, दिया है, odd है, तो, इसके लिए, इसका अंसर, भी 0 रहेगा, therefore, i equals to, directly, हम 0 कह सकते है, because, यहां का, जो integrand है, यह function, किस प्रकार का function है, odd function है, ओके, चलिए, अब इसी प्रकार से, question number 8, solve करते है, question number 8 is, integration from, minus 1 to 1, 2 plus x cube, upon, under root 4, plus x square, dx, ओके, now, इसे हम लिख सकते है, integration from, minus 1 to 1, 2 upon, under root 4, plus x square, plus x cube, upon, under root 4, plus x square, यहां पर, denominator हमने, separate लिया है, dx, ओके, अब integration sign, भी separate ले सकते है, integration from, minus 1 to 1, 2 upon, under root, 4 plus x square, dx, plus integration from, minus 1 to 1, x cube, upon, under root, 4, plus x square, dx, ठीक है, अब यहां पर, इस first function को, हम कह सकते है, i1, ठीक है, इसे हम, i1 कहेंगे, plus इसे हम, i2 कहेंगे, और इसे, equation first कहते है, now, now, where, i1 equals to, चलिए, पहले, हम, i1 को solve करते है, i1 equals to, integration from, minus 1 to 1, 2 upon, under root, 4, plus, x square, dx, ठीक है, यहां फिर, हम इसे, 7 में भी, solve कर सकते हैं, look here, हम यहां पर, ले सकते है, f1 और, f2 धान दीजिए, ऐसे भी ले सकते हैं, suppose, हम क्या करेंगे, f1, x equals to, 2 upon, under root, 4, plus, x square, और, f2 of, x equals to, हम लेते हैं, x cube upon, under root, 4 plus, x square, ऐसा लिया, तो भी चलेगा, इसे, हमने, इस, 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 आगर, अगर, हब, suppose, x की, जगा, हम, minus, x लेते हैं, क्योंकि हमें, even, odd function, test करना है, decide करना है, f1 of, minus x, 2 upon, under root, 4, plus, minus, x, bracket square, चलेगा, अब, इसी प्रकार से, f2 of, x, equals to, minus, x, bracket cube, upon, under root, 4, plus, minus, x, bracket square, जहाँ, जहाँ, x है, वहाँ, वहाँ, हमने, minus x, substitute किया है, now, therefore, f1 of, minus, x, equals to, 2 upon, यह, रहेगा, under root, 4, plus, minus, x, square, x, square, ओके, और, यहाँ, पे, f2, x, equals to, minus, x, cube, minus, x, cube, मिलेगा, upon, under root, 4, plus, x, square, बहुत ही, simple है, ठीक है, minus x, minus x, उसका, cube, क्या मिलेगा, minus x, cube, देखे, 2 upon, under root, 4, plus, x, square, किसका, value है, f1, x, therefore, यहाँ, पे, हमें, f1 of, minus x, equals to, f1, x, मिलेगा, और, यहाँ, पे, f2 of, minus x, यह, minus x है, minus x सब्टोट किया है, f2 of, minus x, equals to, minus f2 of x, f1 of, minus x, f1 of x, f2 of, minus x, minus f2 of x, therefore, हम क्या कहेंगे, therefore, f1 of x, is, even function, okay, and, क्या कहे सकते हम, f2 of, x is, f2 of, x, is, odd function, f1 of x, even function है, और, f2 of x, odd function है, तो, यहाँ, पे, हम, use कर सकते हैं, देखिए, using, वही, property, हमें, use करना है, integration, from, minus a to a, f of x, dx, equals to, twice integration, from, 0 to a, f of x, dx, f is, even function, अगर, यहाँ, का, even function है, लास्ट वाला प्रॉपर्डी ठीक है, और, equals to 0, प्रॉपर्डी तो, आप definite integration में, यह, last property है, और, generally, यही, property का, proof, आपको, examination में, frequently, पूछा जाता है, तो, देखिए, last और, last, but one property, इन दो, प्रॉपर्डी पी, प्रॉपर्डी जागा, focus करना, ओके, और, यहाँ पे, if is odd function, अब देखिए, यह situation में, हमारा, जो first function है, यह, even मिला है, और, यह, जो है, यह odd मिला है, therefore, अगर इसे, हम first कहते हैं, therefore, हम क्या कहेंगे, equation first becomes, equation first, हमारे पास, क्या रहेगा, I equals to, क्या बनेगा, देखिए, इसका answer, अब यह, अगर, even function है, तो, minus a to, minus a to, a की जगा, हम zero to, a लेते है, with two, तो, यहाँ पे ले सकते हैं, twice integration from, zero to one, यह मिलेगा, twice integration from, zero to one, two upon, धान दीजे, two upon, under root, four plus, x square dx, okay, plus, देखिए, इसका answer, हमें मिलेगा, zero, because, f one x is, even function, and f two x is, or function, ठीक है, देखिए, अब इसके बाद, हम, किस प्रकार से, इसे solve करेंगे, अब यहाँ पे, धान दीजे, इसे, इसे हम लिख पाएंगे, i equals to, twice integration from, zero to one, two upon, under root, four plus, x square dx, okay, अब, यह जो two है, इस two को, हम बाहर भी ले सकते हैं, two into two, इसे हम, यहाँ पे four लेंगे, ठीक हैं, और यहाँ है one, one upon, under root, four plus, x square dx, अब इसका, integration लेने के लिए, हम formula use करेंगे, using integration of, one upon, under root, a square plus, x square dx, इसका, formula हमारे पास क्या है, log of, mod of, x plus, under root, x square plus, a square plus, c, ठीक है न, यहाँ फिर, a square plus, x square, देखिए, इस four को, हम two square भी लिख सकते हैं, मतलब, समझने के लिए, plus x square, यह form में है, ओके, now therefore, i equals to, four as it is, log of, mod of, x plus, under root, x square plus, two square, मतलब, x square plus four, या फिर, four plus x square, ओके, ठीक है न, यहाँ इसका, हमने यहाँ पर, integration लिया है, ठीक है, under root, x square plus, a square, मैंने इसको, आप इसे, इस प्रकार से भी लिख सकते हो, under root, a square plus x square है, तो under root, x square plus a square, दोनों भी सेम है, one upon under root, x square plus a square, रहेगा, तो log of, mod of, x plus under root, x square plus a square, plus c, रहेगा, ठीक है, और यहाँ पर, लेना है, हमें limit, from, 0 to 1, ओके, now therefore, i equals to, 4, अब upper limit minus, lower limit लेना है, log of, mod of, 1 plus under root, 1 plus 4, क्यों, क्योंकि, x का value हमने, यहाँ पर, 1 substitute किया है, log of, 1 plus under root, 1 plus 4, ठीक है, हमने upper limit लिया, यहाँ पर, हमने 1 substitute किया, अब lower limit substitute करना है, मतलब 0, तो यहाँ, क्या मिलेगा, log of, mod of, 0 plus under root, 0 plus 4, अब पर limit, minus lower limit, and therefore, i equals to 4, log of, mod of, 1 plus 4 is, 5, तो यह, 1 plus square root of, 5 मिलेगा, minus log of, mod of, यहाँ पर, 2 रहेगा, okay, square root of 4, मतलब यह, 2 रहेगा, therefore, i equals to, 4, log of, mod of, 1 plus square root, 5, upon 2, हमारे पास, log a, minus log b, इसका, rule है, law हमारे पास, since, log a, minus log b, equals to, रहेगा, log of, a, upon b, चीक है, log a, minus log b, equals to, log of, a, upon b, तो देखिए, इसका, अंसर रहेगा, 4, log of, mod of, 1 plus square root, 5, upon 2, ठीक है, देखिए, friends, हमने, आज के, इस वीडियो लेक्चर में, exercise, 4.2, जो है, इस exercise, 4.2 का, question number 3, इस question number 3, में, total 15, sub questions है, लेकिन, आज के, इस वीडियो लेक्चर में, हमने, इस question से, question number 1, से लेके, question number 8, तेक के, सबी sub questions, बहुत ही अच्छी तरह से, solve किया है, यहाँ पे, एक बात, आपने, notice की होगी, कि हर एक question में, हम property, यूज कर रहे हैं, पहले, इस से पहले, जैसे, question number 6, मतलब, question number 5 तक, हमने सिर्फ, एक ही property यूज की, integration from 0 to A, yaf of x dx, की property हमने यूज की, लेकिन question number 6, question number 7, और question number 8, इन तीनों भी questions, को solve करने की लिए, हमने यहाँ पे, यह property यूज की है, last quality, properties of definite integration में, यह last quality, यह property हमने यहाँ यूज की है, देखिए, इस property का, प्रूप भी frequently पूचा जाता है, आपके state board examination में, तो मेरा आपसे suggestion रहेगा, वैसे तो आपको, सभी properties के proof, prepare करने, लेकिन, ज़्यादा से ज़्यादा focus करना है, आपको यह last और last, but one वाली property पे, ठीक है, क्योंकि, इन दो property के proof, frequently, इससे ज़्यादा, इसी property का proof, अमें examination में, पूछा गया है, थ्री मार्स के लिए, तो मेरा suggestion रहेगा, उन सभी property को तो आपको prepare करना है, लेकिन, ज़्यादा से ज़्यादा focus कीजिए, last और last, but one वाली property, last और उसके, पहले की जो property है, ठीक है, देखिए friends, आपके जितने भी friends से रेटूज, class 11th और 12th में, महरास और स्टेट बोर्ड में, कहीं पर भी पढ़ते होंगे, उन सभी को, mathematics के लिए, प्लीज इस चानल को subscribe करने के लिए, अवश्यक है, और इन वीडियो को आपके friends के साथ share कीजिए, वीडियो देखे बाद, लाइक करना न भूलिए, और वीडियो देखे बाद, आपको वीडियो कैसा लगता है, प्लीज, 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 कमेंट कीजिए, ठीक है, आपका कमेंट, देखिए, मेरे लिए थोड़ा सा, motivational रहेगा, मैं उसे और ज़्यादा motivate हो जाओगा, और ज़्यादा, effective video lectures में आपके लिए यहाँ पे, लेकर आ सकता हूँ, लेकिन इसके लिए मुझे, आप सभी का cooperation बहुत ज़रूर है, आपके जितने भी friends, अभी MSTCED का preparation करते होंगे, या फिर GW का preparation करते होंगे, ख्लास 11, ख्लास 12 में पढ़ते होंगे, ख्लास 11, 12 महारास्टर स्टेट बोर्ड में, कहीं पर भी पढ़ते होंगे महारास्टरा में, तो please उन सभी को इस चानल को सब्सक्राइब करने के लिए अवश्यक है, आप भी अगर इस चानल पे नए हो, तो please इस चानल को सब्सक्राइब कीजिए, चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स फोडियो लेक्चर में, थैंक्स पोच्छेंग माई वडिए,